नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ shailendrapandey। Shani की समस्याओं के निवारण के लिए हम बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। कोई रत्न पहनते हैं, कुछ और प्रयोग करते हैं, कुछ और सामानों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन तमाम चीज़ों में एक चीज़ का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है जब शनि संबंधी कोई समस्या होती है, और वो चीज़ है घोड़े की नाल। घोड़े की नाल का शनि से क्या कनेक्शन है, एक तो ये जानेंगे आज, और दूसरा जानेंगे कि अगर घोड़े की नाल हमारे पास है तो उसका प्रयोग कैसे करें जिससे शनि संबंधी बाधाएं दूर हो जाएं। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे घोड़े की नाल के जादू के बारे में। घोड़े की नाल के प्रयोग से कैसे आप शनि को शांत कर सकते हैं, इस विषय पर बात करेंगे। और घोड़े की नाल का प्रयोग करने का सही तरीका क्या है, इस विषय पर भी आज बात करेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि घोड़े की नाल आखिर है क्या चीज और इसका प्रयोग क्या है, इसका तरीका क्या है। देखिए, घोड़े की जो नाल है वो घोड़े के जो पैर के खुर हैं उसमें लगाई जाती है, ताकि न तो घोड़े को समस्या हो और न घोड़े की सवारी करने वाले को समस्या हो। घोड़े का जो खुर होता है वो खराब ना हो जाए या घोड़े की जो पकड़ है वो ज़मीन पर बनी रहे, इसलिए घोड़े के पैर में खुर में घोड़े की नाल लगाई जाती है ताकि उसकी ग्रिपिंग ठीक हो सके और जो घोड़े की सवारी कर रहा है उसको किसी तरह की दिक्कत ना हो। घोड़े की जो नाल है ये यू की आकृति की होती है, यू आकृति की घोड़े की नाल होती है। इसके विशेष प्रभाव के कारण शनि और राहु से इसका संबंध जोड़ा जाता है। घोड़े की नाल के अंदर विशेष प्रकार के प्रभाव होते हैं, विशेष प्रकार की इसकी ताकत होती है, जिससे इसका संबंध शनि और राहु के साथ जोड़ा जाता है। माना जाता है कि इसके विशेष प्रभाव और इसकी आकृति की वजह से शनि और राहु इससे हमेशा नियंत्रित रहते हैं, हमेशा कंट्रोल में रहते हैं। अगर घोड़े की नाल का गलत तरीके से प्रयोग किया जाए तो यह मुश्किल में डाल सकता है। यानी अगर आपके पास घोड़े की नाल है तो ऐसा नहीं है कि आपका जैसे मन करेगा आप वैसे प्रयोग करेंगे या जैसे मन करेगा वैसे इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। घोड़े की नाल का प्रयोग करने का एक सिस्टम है, एक तरीका है, और जब आप उस तरीके से घोड़े की नाल का प्रयोग करेंगे तब जाकर के आपको फायदा होने की संभावना बन सकती है।